Good morning my dear friends. आज मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगी और उनसे संबंधित प्रश्न पूछूंगी जिससे संबंधित मैंने आपको पढ़ाई करवा दी है। मैंने लगातार चार क्लासेज ली हूँ आपको Textile Terminology पर और उसी से संबंधित क्वेश्चंस भी पूछ रही हूँ, क्योंकि अगर मैं पढ़ा दूँ और आपको याद भी हो जाए, लेकिन अगर आप क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे, जब तक आपको क्वेश्चंस का ज्ञान नहीं होगा तब तक आप सही प्रकार से परीक्षा की तैयारी नहीं कर पाओगे। मैंने आपको कंसेप्ट दिया है Textile Terminology का और पिछले चार क्लास में मैंने आपको एक एक चीज़ डिटेल्स में बताई है। तो आज मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पूछूंगी जिसका आंसर आपको देना है। अब आप कहोगे मैडम आप आंसर भी बता दीजिए, अभी आपका कोई एग्जाम नहीं है, अभी आप तैयारी कर रहे हैं, तो क्वेश्चन सुनिए और उसका आंसर भी दीजिए। पहला क्वेश्चन है, क्रेप है, क्रेप है बुनाई के द्वारा कपड़े के एक ही सतह पर सलवटें डालना, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है वस्त्र की सतह पर लहरदार नमूने बनाना। तीसरा है वस्त्र पर रोएं उठाना और चौथा है सादी बुनाई वाला सूती वस्त्र। कौन सा ऑप्शन सही है? फिर से आप सुन ले क्वेश्चन। क्रेप है बुनाई के द्वारा कपड़े के एक ही सतह पर सिलवटें डालना। दूसरा ऑप्शन है वस्त्र के सतह पर लहरदार नमूने बनाना। तीसरा है वस्त्र पर रोएं उठाना और चौथा है सादी बुनाई द्वारा सूती वस्त्र। कौन सा करेक्ट आंसर है? आप लोग बोलिए, कुछ तो पढ़ा होगा आप लोगों ने, ध्यान से अगर सुना है तो आप इसका आंसर दे देंगी। चलिए मैं ही क्वेश्चन बता के आंसर बताती हूँ। इसका पहला ऑप्शन है बुनाई के द्वारा कपड़े के एक ही सतह पर सिलवटें डालना, इसको कहते हैं क्रेप। वस्त्र के सतह पर लहरदार नमूने बनाना, इसको क्या बोलते हैं आपको मालूम है। वस्त्र पर रोएं उठाना, इसको क्या टर्म है ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। और सादी बुनाई वाला सूती वस्त्र को क्या बोलते हैं ये भी आपको मालूम है। अब क्वेश्चन नंबर दो, खींचा ऊन है। क्वेश्चन ध्यान से सुनना। खींचा ऊन है जीवित भेड़ के शरीर से प्राप्त ऊन, या दूसरा ऑप्शन मृत भेड़ के शरीर से प्राप्त ऊन, तीसरा ऊन का दोशाला जो कश्मीर में पाए जाने वाली बकरी से मिलता है, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। What is the correct answer?
फिर से सुनो ध्यान से क्वेश्चन को। खींचा ऊन है, पुल्ड ऊन है, पहला जीवित भेड़ के शरीर से प्राप्त ऊन, दूसरा है मृत भेड़ के शरीर से प्राप्त ऊन, तीसरा है ऊन का दोशाला जो कश्मीर में पाए जाने वाले बकरी के खाल से मिलता है, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। क्या है पुल्ड ऊन? बताया है मैंने, डिटेल्स बताइए आपको, एक एक टर्मिनोलॉजी को मैंने डिटेल्स में समझाई है। इसका पहला, इसका जो आंसर है वो है मृत भेड़ के शरीर से प्राप्त ऊन। जब भेड़ मर जाता है, जानते हो किन्हीं कारणों से मर जाता है, बीमारी लग जाती है, कोई और कारण होता है, मर जाता है, तो उसके शरीर से जो मरने के बाद उसके शरीर पर कोई केमिकल लगा दिया जाता है जिससे कि रोएं आसानी से उसकी बॉडी से बाहर निकल जाते हैं, खाल से बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीसरा, फ्लानेल है, फ्लानेल है सूती एवं ऊनी रेशों के संयोग से बना नरम वस्त्र जिसे परिसज्जा के द्वारा रोएदार बनाया जाता है। ऑप्शन सुनो, सूती एवं ऊनी रेशों के संयोग से बना नरम वस्त्र जिसे परिसज्जा के द्वारा रोएं बनाया जाता है। और नेक्स्ट दूसरा, ऊनी एवं रेशमी रेशों के संयोग से बना हुआ वस्त्र। तीसरा ऑप्शन है रोएदार वस्त्र। चौथा ऑप्शन है नायलॉन रेशों का बना सुंदर नमूने वाला वस्त्र। फ्लानेल है, क्या होता है फ्लानेल? मैंने डिटेल्स में समझाई है। फ्लानेल होता है ऊनी और रेस, सूती रेशों से बना हुआ वस्त्र, दोनों के संयोग से, दोनों के मिलने से मिला करके वस्त्र बनाते हैं और उस पर रोएं उठाते हैं। मैंने बचपन में खूब पहना है फ्लानेल की टोपी, फ्लानेल का फ्राक, उस समय फ्राक ही चलता था हम लोग के टाइम में। डिटेल्स में आपको समझाई हुई है। अब क्वेश्चन नंबर पाँचवा, पाँचवा चौथा है, क्वेश्चन नंबर चौथा, वस्त्र गुणांक है, वस्त्र गुणांक है प्रति इंच कपड़ों में धागों की संख्या, दूसरा प्रति सेंटीमीटर कपड़ों में धागों की संख्या, तीसरा धागों की बारीकी का माप, और चौथा इनमें से कोई नहीं। कौन सा करेक्ट आंसर है?
What is the correct answer? बोलो। द करेक्ट आंसर इज क्या? प्रति इंच कपड़ों में धागों की संख्या, ये कहलाता है वस्त्र गुणांक। डिटेल्स बताई थी कि ताने के धागे कितने होंगे और बाने के धागे कितने होंगे। जितना ताना का धागा अगर उतना ही बाना का धागा होगा तो कपड़ा कॉम्पैक्ट बनेगा, सघन होगा, बुनाई सघन होगी और वो कपड़ा ज़्यादा मजबूत होगा, उत्तम क्वालिटी का होगा। अगर ताने और बाने की धागों में अंतर होगा, काफ़ी गैप होगा, अगर साठ ताना का धागा है प्रति इंच में और मान लो कि चालीस है या पच्चीस है या तीस है, तो वैसा झीनी रचना वाला, झिरझिरी रचना वाला वस्त्र बनता है। ठीक है, तो वस्त्र गुणांक है प्रति इंच कपड़ों में धागों की संख्या। अब क्वेश्चन नंबर पाँच, नमदा है, आपके एग्जामिनेशन में भी आया था, आपने मुझसे पूछा भी था नमदा क्या है, मैंने पढ़ाया हुआ है बेटा। नमदा क्या है? व्हाट इज फेल्टिंग, अंग्रेजी वाले बच्चे समझें, व्हाट इज फेल्टिंग, क्या है नमदा? नमी, ताप एवं दाब द्वारा ऊनी रेशों को आपस में उलझाकर जमाना, पहला ऑप्शन। दूसरा है ऊनी रेशों की बुनाई करके दरियां बनाना। तीसरा ऑप्शन है सूती एवं ऊनी रेशों से रोएदार वस्त्र बनाना। और चौथा है उपरोक्त सभी। नमदा किसको कहते हैं? व्हाट इज फेल्टिंग? तो करेक्ट आंसर क्या है? फिर से ऑप्शन सुन लो। नमदा है पहला ऑप्शन, ऊनी रेशों को आपस में उलझाकर नमी, ताप एवं दाब द्वारा जमाना। लैंग्वेज मैंने चेंज कर दिया है। या नमी, ताप और दाब द्वारा ऊनी रेशों को आपस में उलझाकर जमाना। यही इसका करेक्ट आंसर है, इसका सही आंसर यही है। और क्वेश्चन नंबर छठा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रतिस्कंदता है, जिसको कहते हैं रिजिलियंसी। अंग्रेजी वाली बच्चे समझे, कहते हैं मैडम अंग्रेजी में भी पढ़ा दीजिए। रिजिलियंसी क्या है? प्रतिस्कंदता, रेशों का मूल आयतन वापस ग्रहण करने की क्षमता, पहला ऑप्शन। ऑप्शन सुनो, रिजिलियंसी है रेशों का मूल आयतन वापस ग्रहण करने की क्षमता। दूसरा, खींचने के उपरांत वस्त्र या रेशा पुनः अपनी पूर्व लंबाई को प्राप्त कर ले। और तीसरा ऑप्शन उपरोक्त दोनों ही, और चौथा इनमें से कोई नहीं। रेजिलियंसी और एलास्टिसिटी और फ्लेक्सिबिलिटी, इन तीनों टर्म्स को मैंने डिटेल्स में समझाई हुई है, तो आप बताइए करेक्ट आंसर क्या है? नहीं मालूम?
वीडियो को ध्यान से सुना करो, तभी तो जब कोई याद रहेगा। बार बार सुनो। करत करत अभ्यास ते जड़मती हो तो सुजान, रस रियावत जाते सिल पर पड़त निशान। तो आप मेहनत करोगे, मैं आपके लिए मेहनत कर रही हूँ तो आपको भी अपने लिए खुद के लिए मेहनत करना पड़ेगा ना, नहीं? तो चलिए, पहला इसका प्रतिस्कंदता है रेशों का मूल आयतन वापस ग्रहण करने की क्षमता, यही कहलाता है रेजिलियंसी। और अगर वस्त्र खींचने के उपरांत, अगर वस्त्र को मैंने ऐसे खींच दिया तो लंबाई में फैल गया, लेकिन वापस अगर वो अपनी मूल आकृति को प्राप्त कर लेता है तो कहलाता है इलास्टिसिटी, और मूल वॉल्यूम को प्राप्त कर लेता है तो कहलाता है रिजिलियंसी या प्रतिस्कंदता। समझ गए? जैसे ऊनी ऊनी का वस्त्र है या रेशमी का वस्त्र है, तुड़ मुड़ जाता है आप देखोगे, लेकिन उसको टांग करके हैंगर में रख दो तो कुछ दिनों के पश्चात वो जो आपका वस्त्र है वापस अपने मूल रूप में आ जाता है, उसका वॉल्यूम वापस वो गेन कर लेता है, सिलवटें उसकी ऑटोमेटिक हट जाती हैं बिना कुछ किए दिए। ये ऊनी रेशे में और आपके रेशमी रेशे में इसका रिजिलियंसी का अनोखा गुण मिलता है। नायलॉन के रेशों में भी ऐसा देखने को मिलता है। इसके बाद एक क्वेश्चन है, ओटना है, ओटना जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं गिनिंग। गिनिंग है कपास के रेशों से बिनौलों को अलग करना, बिनौले मीन्स बीज, कपास के रेशों से बिनौलों को अलग करना मतलब कपास के रेशों से बीजों को अलग करना, पहला ऑप्शन। दूसरा है रेशों को समानांतर करना तथा बड़े रेशों को छोटे रेशों से अलग करना। और तीसरा है रेशों से धूलकण, मिट्टी, बीज, पत्ते इत्यादि अशुद्धियों को अलग करना। और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? What is the correct option? बोलिए। ओटना है कपास के रेशों से बिनौलों, जिसको हम बीज कहते हैं, उसको अलग करना, उसको कहते हैं ओटना, उसको कहते हैं अंग्रेजी में गिनिंग। अब क्वेश्चन नंबर आठवां देख, बहुत इजी क्वेश्चन है। पॉड्स कहते हैं, पॉड्स है या पॉड्स कहते हैं कोये क्या है? पका हुआ कपास का फल या लिनन का रेशा या सीसल का रेशा या एक रासायनिक पदार्थ का नाम। कितना इजी क्वेश्चन है ना, ऐसे इजी क्वेश्चन आते हैं एग्जामिनेशन में। कोये है पका हुआ कपास का फल, पका हुआ कपास के फल को ही हम कोया बोलते हैं, पॉड्स बोलते हैं, जिसके भीतर कपास के रेशे बीजों में चिपके हुए रहते हैं, जिनको बीजों से अलग करते हैं, जिसको भी मैंने बताया ओटना। अब क्वेश्चन नंबर नौवां, कैम्ब्रिक है, कैम्ब्रिक है महीन सादी बुनाई वाला सूती वस्त्र, महीन सादी बुनाई वाला सूती वस्त्र पहला ऑप्शन। दूसरा है साधारण बुना हुआ वस्त्र जिसकी चौड़ाई 120 सेंटीमीटर है। तीसरा है महीन सादी बुनाई वाला सूती वस्त्र जिसकी चौड़ाई 60 सेंटीमीटर है। और चौथा ऑप्शन है विभिन्न रेशों के संयोग से बना वस्त्र। करेक्ट आंसर क्या है? आप लोग करेक्ट आंसर बताना मुझे कमेंट बॉक्स में डाल करके। चलो मैं करेक्ट आंसर बता देती हूँ। साधारण बुना हुआ वस्त्र जिसकी चौड़ाई 120 सेंटीमीटर होती है। ये मैंने डिटेल्स में बताया हुआ था आपको। टर्मिनोलॉजी जब आपको पढ़ा रहे थे तब मैंने आपको डिटेल्स में इसकी बताई थी कि सामान्यतः जो कपड़े बुने जाते हैं, जैसे पेटीकोट का कपड़ा है तो वो, या कोई साधारण सा पॉपलिन का कपड़ा लेती हो, कोई भी साधारण सा कपड़ा हो तो उसका छत्तीस इंच सैंतीस इंच ही होता है उसका अर्ज, चौड़ाई जिसको बोलते हैं अर्ज में। लेकिन जो कैम्ब्रिक कपड़ा होता है उसकी चौड़ाई ज़्यादा होती है और वो 120 सेंटीमीटर तक होती है, साधारण बुना हुआ रहता है, ट्विल बुनाई उसमें नहीं रहती। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां है, ड्रॉइंग आउट कहते हैं, खींच कर निकालना कहते हैं। खींच कर निकालना एक टर्म है टर्मिनोलॉजी का, खींच कर निकालना क्या है? धागे को महीन एवं और भी अधिक बारीक करने के लिए उसको खींचना और खींच करके लंबा करना, पहला ऑप्शन। दूसरा है मृत जानवर के शरीर से बाल को उतारना। तीसरा ऑप्शन है ऊनी रेशों की सफाई करना। और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। कौन सा करेक्ट आंसर है बोलो? नहीं मालूम, मैंने डिटेल्स बताया था। ऑप्शन सुन लो ध्यान से। खींच कर निकालना है, पहला धागे को महीन एवं और भी अधिक बारीक करने के लिए खींच कर निकालना। सेकेंड ऑप्शन मृत जानवर के शरीर से बालों को उतारना। तीसरा ऑप्शन ऊनी रेशों की सफाई करना। और चौथा इनमें से कोई नहीं। What is the correct answer? The correct answer is धागे को महीन और एवं और भी अधिक बारीक करने के लिए खींच कर उसको लंबा करते हैं। खास करके रेशमी ये इस पे नायलॉन के धागे में होता है। जब नायलॉन, नायलॉन के धागे को स्पिनरेट से निकालते हैं स्पिनरेट को छिद्रों से निकालते हैं तो वो थोड़े मोटे होते हैं और फिर उन रेशों को वापिस हम क्या करते हैं, खींचते हैं ऐसा करके, मशीन के द्वारा ही खींच दिया जाता है, जिससे वो रेशे अपनी मूल लंबाई से छः से आठ गुना तक बढ़ जाते हैं। मान लो छः छः इंच का कटा हुआ, लेकिन अगर उसको मशीन से फिर वापस खींचते हैं, खींच कर निकालते हैं, तो नायलॉन बनाने की एक प्रक्रिया है, एक प्रक्रिया का अंतर्गत ये वर्ड आता है खींच कर निकालना, ड्राइंग आउट। तो उससे रेशे अपनी मूल लंबाई से छः से आठ गुना तक ज़्यादा लंबे हो जाते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां सुनो ध्यान से। सूत संख्या है, सूत संख्या है धागों की बारीकी का माप, थाउजेंड मीटर धागों का वजन जितना है, पहला ऑप्शन। सूत संख्या है, उसका ऑप्शन सुन लो पहले ध्यान से। धागों की बारीकी का बारीकी का माप थाउजेंड मीटर धागों का वजन, फिर से सुनो, धागों की बारीकी का माप एक हज़ार मीटर या थाउजेंड मीटर धागों का वजन। दूसरा, ताना एवं बाना धागों की संख्या प्रति सेंटीमीटर वस्त्र में। तीसरा ऑप्शन है वस्त्र का वजन प्रति किलोग्राम, और चौथा है उपरोक्त सभी। क्या है करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर है धागों की बारीकी का माप, एक हज़ार मीटर धागों की क्या वजन है वही सूत संख्या कहलाता है, यार्न नंबर कहलाता है। जैसे मैंने डिटेल्स बताया था आपको, मोटे धागों, मोटे वस्त्र पर सिलाई के लिए हमें मोटे धागों का इस्तेमाल करना पड़ता है और महीन वस्त्रों पर सिलाई के लिए हमें महीन धागों का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो धाग सूत संख्या से हम देखते हैं कि किस सूत संख्या, किस कपड़े पर कौन सी सूत संख्या सिलाई करते समय या बुनाई करते समय काम आएगा। ठीक है, इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर बारहवां, मुलायम करना। मुलायम करना रेटिंग है, अंग्रेजी में बोलते हैं उसको रेटिंग। रेटिंग है छाल से रेशों को निकालकर अलग करना, पहला ऑप्शन, छाल से रेशों को निकालकर अलग करना। दूसरा है तने से छाल अलग करने के लिए नमी, पानी या ओस में गलाना और उसके बाद रेशे निकालने की प्रक्रिया करना। तीसरा है तने को तेल में डालकर गीला कर गीला करना, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। रेटिंग लिनन रेशों से वस्त्र बनाने की प्रक्रिया में एक प्रक्रिया आता है रेटिंग, मुलायम करना। इसमें क्या करते हैं, करेक्ट आंसर क्या है आपको मालूम हो गया होगा, और नहीं है तो सुन लो। छाल से रेशों को निकालना, ये तो गलत ऑप्शन है ना, है कि नहीं? सेकेंड है तने से छाल अलग करने के लिए नमी, पानी या ओस में गलाना और उसके बाद रेशों को निकालना। तो करेक्ट आंसर यही होगा, रेटिंग, मुलायम करना, क्योंकि छाल में रेशे नहीं रहते हैं, लिनन के रेशे छाल में छाल में नहीं पाए जाते हैं। लिनन के रेशे कहाँ पाए जाते हैं आपको? तने से निकलते हैं। आपको क्लासिफिकेशन ऑफ फाइबर्स में मैंने बताया था कि कुछ रेशे हमें तने से प्राप्त होते हैं, कुछ हमें बीज से प्राप्त होते हैं और कुछ हमें, सॉरी बीज नहीं, पत्ते से प्राप्त होते हैं और कुछ बीज वाले रेशे कहलाते हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? तने से छाल अलग करने के लिए नमी, पानी या ओस में गलाना। और क्वेश्चन नंबर तेरहवा बहुत इजी क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में आता है, यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, पूछे जाते हैं। कांथा है, कांथा है बंगाल की विशेष कढ़ाई, पंजाब की कढ़ाई, राजस्थान की कढ़ाई या गुजरात की कढ़ाई? सब जानते हो, इजी क्वेश्चन। राजस्थान, राजस्थान की है नहीं ना, कहाँ की है? बंगाल की। पुराने कपड़े को तह करके और फिर रनिंग स्टिच से उसको तैयार करते हैं, डेकोरेटिव पीसेस तैयार करते हैं। रामायण महाभारत रखने जैसे ग्रंथों के लिए भी वो कवर तैयार करते हैं। शीशा रखने के लिए या सौंदर्य प्रसाधन रखने के लिए भी इस तरह की चीज़ें तैयार करते हैं। तो बंगाल का है विशेष कढ़ाई कांथा। मोयरिंग है, अब क्वेश्चन नंबर चौदह मान, लास्ट क्वेश्चन। मोयरिंग है वस्त्र पर लहरदार नमूने अंकित करना। दूसरा ऑप्शन वस्त्र पर रोएं उठाना। तीसरा है वस्त्र पर उभरे हुए डिजाइन बनाना। और चौथा इनमें से कोई नहीं। क्या है इसमें करेक्ट आंसर? वस्त्र पर लहरदार नमूने अंकित करना पहला, दूसरा है वस्त्र पर रोएं उठाना, और तीसरा है वस्त्र पर उभरे हुए डिजाइन बनाना, और चौथा इनमें से कोई नहीं। मोयरिंग मैंने पूरा डिटेल समझाया था जब Textile Terminology पढ़ा रही थी तब, और उसी से संबंधित क्वेश्चन पूछ रही हूँ। करेक्ट आंसर है वस्त्र पर लहरदार नमूने अंकित करना। अब वस्त्र पर अगर उभरा हुआ डिजाइन बनाते हो तो उसको एम्बोसिंग बोलते हैं। वस्त्र पर अगर रोएं उठाते हैं तो उसको हम नैपिंग बोलते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। तब तक जाने की इजाज़त, बाय बाय। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करना। कमेंट करने से ही मुझे पता चलता है कि हमें, हमने जो आपको पढ़ाया कहाँ तक आपको समझ में आई है और आपने कहाँ तक उसको समझा है। Thank you.